नमस्कार दोस्तों, ग्यान सरकिल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आचार्य चानक्य ने चार ऐसे कारियों के बारे में बताया है, जिनमें औरतें पुरुषों से कई गुना आगे होती हैं। पुरुष इन चार मामलों में औरतों के सामने नहीं टिक सकते। इसी कारण से कई बार पुरुषों को औरतों से हार माननी पड़ती है। अगर आप भी इन चार मामलों में किसी स्त्री से मुकाबला करने की कोशिश कर रहे हैं, तो सावधान हो जाईए, औरतें आपको आसानी से हरा सकती हैं। चानक्य ने स्त्रियों के कई दुर्गुणों के बारे में भी बताया है, साथ ही उन्होंने स्त्री के गुण भी बताए हैं। देखा जाए तो गुण और दुर्गुण, स्त्री और पुरुष दोनों में ही होते हैं। प्रकृती ने दोनों को ही एक दूसरे के लिए बनाया है। भले ही दोनों एक दूसरे के विपरीत हों, दोनों के कार्य अलग-अलग हों, लेकिन एक स्त्री और पुरुश को साथ में ही रहना पड़ता है, यही प्रकृती का नियम है। mechanics पुरुषों से कई गुना आगे होती हैं, पुरुष चाहे कितना भी बलवान हो, ग्यानी हो, अथवा धनवान हो, वो स्त्री को इन चार कामों में कभी हरा नहीं सकता। स्त्रिया नेत्र के एक कटाक्ष से ही महान तपस्वियों को भी अपना दास बनाने में समर्थ होती हैं, महा पुरुष कहते हैं, किसी भी स्त्री के मन की बाद जानना असंभव होता है, इसी कारण से कोई भी पुरुष स्त्रियों के व्यवहार को समझ नहीं पाता है। भले ही शारीरिक रूप से महिलाएं कमजोर हों, लेकिन महिलाओं में भी कुछ ऐसे गुण होते हैं या कुछ ऐसी खासियत होती है, जो पुरुषों के अंदर नहीं होती है, बलकि जो बात चानक्यने कही है, उसे आज का विज्ञान भी मानता है। वैज्ञानिक द्रिष्टिकोंड से भी महिलाओं के शरीर में कुछ ऐसी चीजें होती हैं, जो उन्हें पुरुषों से काफी अलग बनाती हैं, जिनकी वजह से महिलाएं पुरुषों से कई गुना आगे निकल जाती हैं। यूँ कहें, तो महिलाओं के शरीर की बनावट ही कुछ ऐसी होती है, जो इन चार मामलों में उन्हें पुरुषों से अधिक कार्यशील और शक्तिशाली बनाती हैं। तो चलिए, जान लेते हैं। वह कौन सी चार बाते हैं, जिनमें महिलाएं पुरुषों से कई गुना आगे होती हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करियेगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करियेगा। सबसे पहली बात है भोजन करने की क्षमता। दोस्तों, आचार्य चानक के कहते हैं, महिलाएं भोजन करने के मामले में पुरुषों से कई गुना आगे होती हैं। शायद आपने भी इस बात पर गौर किया होगा, चानक के कहते हैं कि महिलाएं पुरुषों से दो गुना अधिक भोजन कर सकती हैं, महिलाओं के शरीर की बनावट ही ऐसी होती है, जिसके कारण उन्हें कोई भी कार्य करने के लिए पुरुषों से अधिक उर्जा की आवश्य होती है, महिलाएं जाने अंजाने में पुरुषों से अधिक उर्जा खर्च करती है, जैसे ज्यादा बातें करना, ज्यादा सोच विचार करना, ऐसे कारियों में महिलाओं की बहुत उर्जा खर्च होती है, इसी लिए उन्हें अधिक भोजन की आवश्यक्ता होती है, जिस स्वाद को पुरुषों से ज्यादा अच्छी तरह से पहचान सकती हैं। दूसरी बात है बुद्धि मत्ता। दोस्तों, आचार्य चानक्य कहते हैं कि पुरुष शक्ति के मामले में औरतों से ज्यादा बलवान हो सकते हैं। लेकिन बुद्धी के मामले में वे औरतों का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। चाणख्य के अनुसार महिलाएं पुरुषों से कई गुना अधिक चालाक होती है। उनकी चाल को समझना बहुत कठिन होता है। इसी कारण से महिलाएं पुरुषों से अधिक स्वार्थी होती हैं। स्त्रियां पुरुषों से ज्यादा सोच विचार करती हैं। लेकिन अपनी बुद्धी का उप्योग वो गलत जगह पर करने के कारण काम्याब नहीं बन पाती है। स्त्रियां बुद्धिक शमता के मामले में पुरुषों से चार गुना आगे होती हैं। इसी लिए मुश्किल परिस्थिति में स्त्रियों से राय अवश्य लेनी चाहिए। तीसरी बात है साहस। दोस्तों ये बात सुनकर शायद आपको यकीन ना हो। लेकिन महिलाएं साहस क मामले में पुरुषों से भी छह गुना आगे होती हैं। देखा गया है कि महिलाएं संकट की घड़ी में और भी ज्यादा खतरनाक हो जाती हैं। जैसे कोई माँ अपने पुत्र की रक्षा के लिए कितने भी बड़े खत्रे से अकेले ही सामना करने के लिए चली जाती है। एक मा में जितनी शक्ती होती है उतनी शक्ती संसार के किसी भी प्राणी के पास नहीं होती। इसलिए कहा जाता है कि एक मा के साहस के आगे बड़े बड़े युद्धों को जीतने वाले योद्धा भी घुटने टेक देते हैं। स्त्रियों का साहस पुरुषों से कई गुन अधिक कामुक होती हैं। शारीरिक संबंध बनाने के मामले में महिलाएं पुरुषों से बहुत ही ज्यादा आगे होती हैं। इसलिए कहा गया है कि स्त्रियों की कामागनी रूपी ज्वाला इतनी भयंकर होती है कि वो बड़े-बड़े बलवान पुरुषों को भी उसमें भस्म करने की क्षमता रखती है। तो दोस्तों इस प्रकार से आचारे चानख्य ने इन चार बातों के बारे में बताया है जिन में औरतें पुरुषों से कई गुना आगे होती हैं। दोस्तों ग्यान सरकिल का ये वीडियो बस यहीं तक। वीडियो पसंद आया है तो आइकन दबाना ना भूलें आप सभी का धन्यवाद